हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tettricks पर। मैं हूं निशांत पाठक और आज हम अपने एक नए विषय को लेकर आपके सामने आए हैं, जिसे इंग्लिश में पॉलिटी या हिंदी में राज व्यवस्था कहते हैं। ये सभी वीडियोस आपको हमारे इस चैनल पर फ्री में प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। साथ ही साथ चाहे जो भी विषय हो, जो भी यहाँ पर वीडियो के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा, उसकी पीडीएफ भी आपको फ्री में प्रोवाइड करवाई जाएगी। ये जो आपका विषय है ये सभी बेसिक नॉलेज पर आधारित है, जिसका उपयोग आप किसी भी परीक्षा में कर सकते हैं। साथ ही साथ ये हमारे जो एक्सपर्ट हैं उसके माध्यम से ये पीडीएफ तैयार करवाई गई है। तो आप हमारे चैनल से जुड़ें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ ही साथ शेयर करें, कमेंट करें और बताएं कि इस चैप्टर या किसी भी चैप्टर का कौन सा भाग आपको अच्छा लगा। साथ ही साथ हमसे जुड़ें और इस पूरे एक श्रृंखला से अवगत हों और अपने ज्ञान में वृद्धि करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज अपने नए विषय राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटी की, जिसका चैप्टर 1.1 है और इस चैप्टर में विविधता यानी diversity को शामिल किया गया है। तो चलिए अब हम अपने विषय की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो सिलेबस है वह samajik aur rajnitik jeevan है, जिसमें विविधता जिसकी चर्चा आज हम करेंगे। उसके बाद सरकार, गवर्नमेंट, स्थानीय सरकार, लोकल गवर्नमेंट। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वह है जीविका चलाना। नेक्स्ट लोकतंत्र, डेमोक्रेसी, यहाँ पर राज्य सरकार की भी बात करेंगे, मीडिया की भी बात करेंगे, संविधान की बात करेंगे और जो संसदीय सरकार भारत में है उसकी भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ न्यायपालिका की, सामाजिक न्याय की भी इस श्रृंखला में चर्चा होगी। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपने आज के टॉपिक यानी विविधता को, diversity को। तो इस diversity वाले पोर्शन में हम पढ़ेंगे विविधता की आखिर समझ क्या है, भारत में विविधता कैसी है। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वह सांस्कृतिक जीवन पर इतिहास एवं भूगोल का प्रभाव देखेंगे। विविधता में जो एकता है जो भारत में हर जगह आपको मिलेगी उसकी भी चर्चा यहाँ पर करेंगे। कुछ पूर्वाग्रह भी होंगे उसकी भी चर्चा यहाँ पर होगी। रूढ़बद्ध की जो धारणाएं बनी हैं या जो उभर रही हैं या जो उभर चुकी हैं उनकी भी चर्चा यहाँ पर करेंगे। दलित समूह उनकी भी चर्चा करेंगे, समानता के लिए कैसा संघर्ष, और उसके बाद लास्ट में जो हमारा क्विज टाइम होगा जिसमें आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स बताए जाएंगे और लास्ट वाला क्वेश्चन आपके लिए आंसर देने के लिए छोड़ दिया जाएगा, जिसका आंसर आप कमेंट करके दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के टॉपिक विविधता को। तो क्या है, samajik aur rajnitik jeevan एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, विशेष रूप से यह देखते हुए कि यह रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत बड़ा मूल्य रखता है। कौन? चाहे सामाजिक जीवन हो और राजनीतिक जीवन। यह हमारी सरकार, समाज और चीज़ों की बुनियादी नागरिक समझ के कामकाज से संबंधित है। आखिर हम ये समझ सकते हैं कि आखिर कोई काम हो रहा है तो वह कैसे हो रहा है, किस विधि के द्वारा हो रहा है, किस विधान के द्वारा हो रहा है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि आखिर विविधता की समझ क्या है, कि आखिर विविधता है क्या। तो पहला ही, विविधता क्या है। विभिन्न व्यक्तियों के लक्षणों, रूप, व्यवहार, संस्कृति, धर्म, भाषा, योग्यताओं, संसाधनों और अवसरों में विद्यमान अनेकता की भावना को ही विविधता कहा जाता है। मतलब कोई किसी में अग्रणी है तो किसी दूसरे रूप में अग्रणी है, कोई व्यवहार में अग्रणी है, तो ये सभी की जो भावना है वही अनेकता में क्या है, एकता। नेक्स्ट हम बात करते हैं आखिर असमानता क्या है। दो या दो से अधिक लोगों के बीच उनकी क्षमताओं, संसाधनों और अवसरों या उनकी जात आदि के कारण उत्पन्न होने वाले अंतर को असमानता कहा जाता है। तो यहाँ पर इसकी परिभाषा हम देख लेते हैं। नेक्स्ट, विविधता से अलग-अलग चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती है। जैसे भारत में विविधता कैसी है। भारत विविधताओं का एक देश है जहाँ पर विभिन्न भाषा, धर्म, त्योहार, खान-पान आदि सभी प्रचलित है। कहाँ पर? भारत में। हर जगह कोई विभिन्न भाषा है, कोई विभिन्न धर्म है, कोई विभिन्न त्यौहार मनाया जाता है, तो खान पान भी थोड़ा अलग है, लेकिन उद्देश्य एक ही है, माध्यम उसके अलग-अलग हैं। उद्देश्य क्या है कि चाहे कितने भी धर्म हों, चाहे कितनी भी भाषाएं हों, चाहे कितने भी त्यौहार हम मनाएं, चाहे खान पान कितना भी अलग हो, लेकिन हम एकजुटता के उस उद्देश्य को नहीं भूल सकते। सभी एक समान, एक हैं, जो एकता के सूत्र में बंधे हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं हम विविधताओं को कैसे समझें। तो पहला, पुराने समय में लोग अनेक कार्यों से एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। लोगों के नई जगह पर बसने से वहाँ मिश्रित संस्कृति उभरती थी या संस्कृति में विविधता आ जाती थी। तो मान लो कहीं पर कोई एक भाषाई लोग रह रहे हैं, वहाँ पर दूसरे भाषाई लोग आकर बस गए, तो धीरे धीरे वह संस्कृत कैसी हो गई, मिश्रित भाषाई। ठीक है, तो उसमें विविधता उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, किसी क्षेत्र की विविधता पर वहाँ के ऐतिहासिक और भौगोलिक कारकों का प्रभाव होता है। जैसे कि पहाड़ी क्षेत्र के लोगों का जीवन बसर करने का तरीका समुद्री क्षेत्र के लोगों से बिल्कुल अलग होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर का भी प्रभाव है और साथ ही साथ वहाँ पर कुछ ऐसी समस्याएँ भी होती हैं जहाँ पर हम खान पान को लेकर एकदम व्यवस्थित तरीके से नहीं रह पाते। जैसे कि हम बात करते हैं लद्दाख की, तो जम्मू और कश्मीर के पूर्वी हिस्से हिस्से में स्थित पहाड़ी इलाका जो लंबे समय से बर्फ से ढका रह ढका है, उसे क्या है, वो क्या है, लद्दाख का रीजन है, लद्दाख का क्षेत्र है। यहाँ पर वर्षा, खेती, पेड़ बहुत कम मात्रा में मिलते हैं। यहीं पर हमारे भारत का ठंडा रेगिस्तान है लेह। लेह में सामान्यतः रेगिस्तान होता क्या है, जहाँ पर 25 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा हो उस क्षेत्र को क्या कहते हैं, रेगिस्तानी क्षेत्र। यहाँ पर यानी लद्दाख में पश्मीना शॉल पश्मीना ऊन से बनाई जाती है, जो एक बकरी है पश्मीना, उससे निकाली जाती है, जो बहुत महँगी होती है और यह ऊन लद्दाख में पाले जाने वाले खास भेड़ से प्राप्त होती है। कौन सी? पश्मीना ऊन। नेक्स्ट, प्रत्येक परिवार के पास गाय, बकरी एवं याक होते हैं। यहाँ के लोग भोजन के लिए मुख्यतः दूध से बने पदार्थ और मांस पर आश्रित होते हैं, क्योंकि यहाँ पर भौगोलिक दशाएं ऐसी नहीं होती हैं जहाँ पर ज़्यादातर खेती की जाए, जैसा मैदानी क्षेत्रों में होता है। नेक्स्ट, यहाँ पर बहुत सारी घाटियाँ हैं जिससे गुजरकर व्यापारी लोग मध्य एशिया से तिब्बत जाते थे और अपने व्यापार को आगे बढ़ाते थे। यहाँ पर ये हम एक श्रृंखला देख सकते हैं। नेक्स्ट, लद्दाख के रास्ते बौद्ध धर्म तिब्बत पहुँचा। कहाँ पर पहुँचा? तिब्बत में। लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहा जाता है। यहाँ करीब 400 साल पहले इस्लाम का आगमन हुआ। किसका? इस्लाम का। कब? 400 साल पहले। आज अच्छी खासी संख्या में मुसलमान यहाँ पर रहते हैं। किस क्षेत्र में? लद्दाख वाले क्षेत्र में। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने दूसरे राज्य केरल की। यहाँ पर ये हम देख सकते हैं, भारत के दक्षिण पश्चिमी कोने में बसा राज्य एक तरफ समुद्र से घिरा है, दूसरी तरफ पहाड़ी से। पहाड़ी पर विभिन्न प्रकार के मसाले उगाए जाते हैं। कहाँ पर? केरल में, जहाँ पर नीलगिरी कुछ श्रेणियाँ मौजूद हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, मसालों के कारण यह क्षेत्र व्यापारियों के लिए आकर्षक बना। सबसे पहले अरबी एवं यहूदी व्यापारी केरल आए। माना जाता है कि 2000 साल पहले ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस यहाँ आए। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय उन्हीं को जाता है। किन्हें? संत थॉमस को, जो कब से? लगभग 2000 साल पहले आए थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं इब्न बतूता, जो अरब से आया, करीब 700 साल पहले यहाँ पर आया था।
नेक्स्ट, ये यात्री था इब्न बतूता। नेक्स्ट, ओणम त्यौहार पर जो नाव प्रतियोगिता होती है वह यहाँ पर झील में करवाई जाती है, जो कब कब होती है? ओणम त्यौहार पर, जिसमें नाव प्रतियोगिता रखी जाती है। तो यहाँ पर ये हम देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, वास्को डी गामा जहाज से केरल पहुँचा था। कब पहुँचा था? चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट पर। उसके बाद पुर्तगालियों और यूरोप वासियों को भारत आने का समुद्री मार्ग मिला था, जो अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से होकर भारत आते थे। नेक्स्ट, केरल में चावल की खेती अधिक मात्रा में होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, लोग अधिकतर मछली, सब्जी और चावल खाते हैं। कहाँ पर? केरल में। दोनों क्षेत्र की भौगोलिक स्थिति अलग-अलग है, ऐतिहासिक प्रभाव भी एक जैसा है। जो ऐतिहासिक प्रभाव है वह एक जैसा है, जबकि भौगोलिक स्थिति अलग-अलग है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, केरल मसाला उद्योग के लिए तथा लद्दाख ऊन के लिए प्रसिद्ध है। मसाले सबसे अधिक कहाँ पर? केरल में, जो स्वयं वास्को डी गामा लेकर गया था यहाँ से। नेक्स्ट हम अपने दूसरे राज्य की बात करते हैं, राजस्थान की। यहाँ पर ये हम मरुस्थल देख सकते हैं। तो राजस्थान बलिदानों का प्रदेश है। दूर तक फैली रेगिस्तान और जटिल जलवायु यहाँ के वासियों को जुझारू और लड़ाकू बना देती है। पानी की अत्यंत कमी के बावजूद यह प्रदेश खूब निखरा एवं संवरा हुआ है। नेक्स्ट, रंगों और गीतों का यह प्रदेश राजा रजवाड़ों की इस भूमि में आज भी लोक कथाओं का विशाल भंडार है। कहाँ पर? इस राजस्थान वाले क्षेत्र में। नेक्स्ट, यहाँ के जीवन को देखकर यह कहा जा सकता है कि जीवन की विषमताएं जीवन को और सुंदर रूप दे देती हैं। कहाँ पर? राजस्थान में। नेक्स्ट, यहाँ की संस्कृति में गीत संगीत हस्तशिल्प हस्तशिल्प का बहुत बड़ा योगदान है। यहाँ की बांधनी साड़ियाँ भारत की रंगोली के सामान संस्कृत के द्योतक हैं। सांगानेरी कोट, जयपुरी लहरिया, चुंदरी उन मुख्य पोशाकों में से हैं जो यहाँ के लोग शान से पहनते हैं। कहाँ पर? राजस्थान में। नेक्स्ट हम अपने टॉपिक की बात करते हैं, सांस्कृतिक जीवन पर इतिहास और भूगोल का प्रभाव। तो आज भी हमारे रीति रिवाज एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। कदम कदम पर हमारे यहाँ सांस्कृतिक विविधता पाई जाती है। तो आखिर ये विविधता में एकता है क्या? तो यहाँ पर देख सकते हैं, कहीं पर दूसरा त्यौहार मनाया जा रहा है, सभी एक दूसरे की विविधता में हैं, लेकिन यहाँ पर सभी एकजुट हैं। उसे क्या कहते हैं? विविधता में एकता। भारत की विविधता या अनेकता को उसकी ताकत का स्रोत माना गया है, जैसा राष्ट्रीय आंदोलन में देखने के लिए मिला भी था। ठीक है, अनेकता में एकता का विचार नेहरू जी ने दिया था। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित हमारा राष्ट्रगान भारतीय एकता की पहचान है, जिसमें सभी राज्यों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट, जब भारत पर अंग्रेजों का राज था तो विभिन्न धर्म, भाषा और क्षेत्र की महिलाएं और पुरुषों ने साथ मिलकर लड़ाई लड़ी थी। किसमें? हमने अभी चर्चा की है किसमें? राष्ट्रीय आंदोलन में। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उभरे गीत और चिन्ह विविधता के प्रति हमारा विश्वास बनाए रखते हैं। तो ऐतिहासिक विविधता में एकता, यूनिटी इन हिस्टोरिकल diversity. तो पहला पॉइंट, प्राचीन काल से ही भारत में विभिन्न धर्मों एवं प्रजातियों के लोग यहाँ पर आते रहे हैं। कहाँ पर? भारत में। उनके इतिहास में भिन्नता का होना स्वाभाविक ही है, किंतु अब वे भारत में स्थायी रूप से बस गए हैं तो उन्होंने एक समन्वित संस्कृत एवं सामान्य इतिहास का निर्माण किया है। जैसा अकबर ने भी कहा था क्या कि वह एक हिंदुस्तानी मुसलमान है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रजातीय विविधता में एकता, यूनिटी इन रेशियल diversity. प्रजातीय दृष्टि से भारत को विभिन्न प्रजातियों का अजायब घर अथवा द्रवण पात्र कहा गया है। यहाँ विश्व की प्रमुख प्रजातियों श्वेत, पीत एवं काली तथा उनकी उपशाखाओं के लोग निवास करते हैं। किन प्रजातियों की? श्वेत हो, पीत हो, काली हो, यहाँ की प्रजातियों, ये तीन प्रजातियाँ यहाँ पर निवास करती हैं। साथ ही साथ इनकी उपशाखाओं के निवासी भी यहाँ पर रहते हैं। नेक्स्ट, उत्तरी भारत में आर्य प्रजाति तथा दक्षिण भारत में द्रविड़ प्रजाति के लोगों का बाहुल्य है, जिन्हें द्रविड़ पात्र भी कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं भौगोलिक विविधता में एकता, यूनिटी इन जियोग्राफिकल diversity. तो पहला पॉइंट, भौगोलिक दृष्टि से भारत में अनेक विभिन्नताएं व्याप्त हैं। यह उष्ण एवं समशीतोष्ण कटिबंधों की जलवायु का प्रदेश है। कौन? भारत। नेक्स्ट, चेरापूंजी यानी मानसराम में लगभग 600 इंच वर्षा होती है, जो दूसरी ओर राजस्थान के थार के मरुस्थल में 5 इंच से भी कम वर्षा होती है। अधिक उपजाऊ तथा कम उपजाऊ दोनों ही प्रकार के प्रदेश यहाँ पर पाए जाते हैं। वहाँ पर कम वर्षा इसलिए भी होती है क्योंकि वहाँ तक जब तक मानसूनी धाराएं पहुँचती हैं तब तक शुष्क हो जाती हैं और अरावली पर्वत श्रृंखला के साथ वह धारा आगे निकल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं उत्तर में हिमालय पर्वत है, उसके बाद मैदानी भाग है और दक्षिण भारत एक पठारी एवं प्रायद्वीपीय प्रदेश है। ये भारत की विशेषता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं धार्मिक विविधता में एकता, यूनिटी इन रिलीजियस diversity. भारत विभिन्न धर्मों की जन्मभूमि है। हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख धर्मों का उदय भारत में हुआ तथा इस्लाम और ईसाई धर्म विदेशों से यहाँ पर आए हैं। कहाँ पर? भारत में। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रत्येक धर्म में कई मत मतांतर एवं संप्रदाय पाए जाते हैं और उनके नियमों एवं मान्यताओं में अनेक विविधताएं हैं। आध्यात्मवाद, ईश्वर, नैतिकता, दया, ईमानदारी, पाप पुण्य, स्वर्ग नर्क, सत्य, अहिंसा आदि में ये सभी लोग विश्वास करते हैं।
देश के विभिन्न भागों में स्थित तीर्थ स्थानों ने विभिन्न धर्म के लोगों में एकता का संचार किया है तथा धार्मिक सहिष्णुता एवं समन्वय की भावना ने भी एकीकरण में योगदान दिया है। जैसा कि हमारे इतिहास में भी आप देख सकते हैं, जैसा अंग्रेजों के खिलाफ राष्ट्रीय आंदोलन में देखने को मिला भी था। नेक्स्ट हम बात करते हैं हिंदू, इस्लाम, ईसाई, जैन, बौद्ध एवं सिख धर्मों के लोगों के देश के विभिन्न भागों में साथ साथ रहने से भारत में एक मिश्रित संस्कृति का विकास हुआ है। यही भारत की मजबूती है, ये मजबूती का आधार भी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सामाजिक सांस्कृतिक विविधता में एकता, unity in socio cultural diversity. तो पहला पॉइंट, भारत में विभिन्न क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों के परिवार, विवाह, रीति रिवाजों, वस्त्र शैली आदि में पर्याप्त भिन्नता पाई जाती है, परंतु उसके बावजूद भी भारतीय समाज व्यवस्था एवं संस्कृति में एकता के दर्शन होते हैं। यही भारत की विशेषता भी है। नेक्स्ट, संयुक्त प्रवा संयुक्त परिवार प्रणाली, जात प्रथा, ग्राम पंचायत, गोत्र व वंश व्यवस्था भारतीय समाज के आधार रहे हैं शुरुआत से ही। नेक्स्ट, आध्यात्मवाद, ईश्वर, धार्मिक कर्मकांड, पुनर्जन्म, स्वर्ग नर्क आदि में सभी भारतीयों का विश्वास है, शुरुआत से ही रहा है, जैसा हमने अपने वेदों में भी पढ़ा है। सामाजिक एवं धार्मिक उत्सवों एवं त्योहारों का प्रचलन सामान्य रूप से देश में रहा है। ये हमारी संस्कृति है और यही हमारी विरासत भी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हिंदुओं एवं मुसलमानों में परस्पर कला, धर्म, खान पान, वस्त्र शैली, भाषा एवं साहित्य आदि के क्षेत्र में आदान प्रदान होने के कारण समन्वय स्थापित हुआ है। जैसे उर्दू भाषा का भी विकास यहाँ पर हुआ देखने को मिलता है और साथ ही साथ उसका विकास भी यहाँ पर हुआ है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्तमान में भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया है। जैसे धर्म से कोई लेना देना नहीं, राज्य अपने धर्म से एकदम पृथक है, परंतु अगर कोई भी ऐसा कार्य जो धर्म को किसी से जोड़ता है तो राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगा। ये अपने अंतःकरण की स्वतंत्रता सभी को प्रदान की गई है। नेक्स्ट, विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं के द्वारा सभी लोगों के जीवन स्तर को उन्नत बनाने का यहाँ पर प्रयत्न किया गया है। कहाँ पर? पंचवर्षीय योजनाओं के द्वारा। और अब नीति आयोग कुछ के कुछ एजेंडे हैं जो तैयार किए जाते हैं और उन्हें एक क्रम के तरीके से योगदान भारत के विकास में किया भी जा रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भाषाई विविधता में एकता, यूनिटी इन लैंग्वेज diversity. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कितने लोग कितनी भाषाएं बोलते भी हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, भारत में कई प्रकार की भाषाओं एवं बोलियों का प्रचलन आदिकाल से ही रहा है, जिसमें हिंदी, उर्दू, कश्मीरी, पंजाबी, सिंधी, गुजराती, राजस्थानी, बिहारी, उड़िया, असमी, मराठी, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ एवं मलयालम आदि भाषाएँ भारत में विभिन्न भागों में बोली जाती हैं। भाषा की इस विविधता के बावजूद भी सभी भाषाओं पर संस्कृत का प्रभाव होने के कारण उनमें एक रूपता पाई जाती। चाहे कोई भाषा हो उसमें संस्कृत का प्रभाव आपको मिलेगा ही मिलेगा। इस वजह से उन सभी भाषाओं में एक रूपता अवश्य आपको मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं राजनीतिक विविधता में एकता, यूनिटी इन पॉलिटिकल diversity. तो पहला पॉइंट, राजनीतिक दृष्टि से भी भारत में विविधता और एकता रही है। अंग्रेजों के पूर्व सामंतों के विभिन्न राज्य रहे हैं। प्रथम बार अंग्रेजों के समय में सारे देश पर एक ही सत्ता का शासन कायम हुआ था। स्वतंत्रता के बाद सारे देश में एक ही प्रजातंत्री सरकार की स्थापना हुई थी। राजनीतिक दृष्टि से भी भारत एक इकाई है, जैसा कि भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा बताया भी गया था, और इसी अधिनियम का प्रभाव भी हमारे संविधान पर सर्वाधिक देखने को मिलता भी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, संपूर्ण देश के लिए एक ही संविधान बनाया गया, चाहे राज्य हो, चाहे केंद्र हो, चाहे पूरा भारत हो, उसके लिए क्या है, एक ही संविधान है। संविधान में सभी नागरिकों के लिए समान मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई है। विशेषाधिकारों का अंत कर दिया गया है। मौलिक अधिकार दिए गए हैं, लेकिन किसी को कोई विशेषाधिकार प्रदान नहीं किया गया है। समाज के पिछड़े एवं दुर्बल वर्गों तथा निम्न जातियों एवं जनजातियों के कल्याण हेतु विशेष सुविधाओं का प्रावधान किया गया है, जैसा जैसा कि आर्टिकल चौदह आर्टिकल चौदह से लेकर आर्टिकल अठारह तक आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, देश में समान कानून की व्यवस्था की गई है। इन सब प्रयत्नों से देश एकता के सूत्र में बंध गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विविधता एवं भेदभाव। भारत विविधताओं से भरा देश है। भारत में सभी धर्मों के अनुयायी रहते हैं। यहाँ 1600 भाषाएं बोली जाती हैं तथा 100 से भी अधिक तरह के नृत्य किए जाते हैं। कहाँ पर? भारत में। यही भारत की एक प्रबल एकता भी है। तो कुछ पूर्वाग्रह हैं, वे क्या होते हैं? जब हम किसी के बारे में पहले से ही कोई राय बना लेते हैं तो वह पूर्वाग्रह कहलाता है। ज़्यादातर यह राय नकारात्मक ही होती है, तो उसे क्या कहा जाता है? पूर्वाग्रह। हम कई चीज़ों के बारे में पूर्वाग्रही हो सकते हैं। लोगों के धर्म, चमड़ी के रंग, क्षेत्र, बोलने का तरीका, कपड़े पहनने का तरीका आदि, ये सभी किसमें शामिल होता है? पूर्वाग्रह, जो कैसा होता है? एकदम नेगेटिव।
नेक्स्ट हम बात करते हैं रूढ़बद्ध धारणाएं बनाना। जब हम सभी लोगों को एक ही छवि में बांध ले बांध देते हैं तो उसे रूढ़बद्ध धारणा कहते हैं। हम किसी खास देश, धर्म या लिंग के कारण लोगों को गलत समझ लेते हैं, तो वही क्या है, रूढ़बद्ध की धारणा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दलित, आखिर दलित हैं क्या? दलित का अर्थ है दबाया गया। दलितों के अनुसार यह शब्द दर्शाता है कि कैसे सामाजिक भेदभाव और पूर्वाग्रहों ने दलितों को दबाकर रखा है। और फिर भारतीय संविधान ने एक अनुच्छेद सत्रह को शामिल किया जो मौलिक अधिकारों की श्रेणी में है, जिसमें अस्पृश्यता का बिल्कुल उन्मूलन कर दिया। उन्मूलन मतलब जड़ से खत्म कर देने की बात कही गई है, कहाँ पर? अनुच्छेद सत्रह में। नेक्स्ट हम बात करते हैं जाति व्यवस्था एक प्रकार के सीढ़ी का रूप है। सीढ़ी में ऊपर ऊंची जात या उत्कृष्ट और नीचे अछूत या अयोग्य लोग बैठाए गए हैं। नेक्स्ट, समानता के लिए संघर्ष। आज़ादी के लिए किए गए संघर्ष में समानता के व्यवहार के लिए किया गया संघर्ष भी शामिल था। दलितों, औरतों, जनजातीय लोगों और किसानों ने अपने जीवन में जिस गैर बराबरी का अनुभव किया था उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी है और इसी को हमारे मौलिक अधिकारों में शामिल किया भी गया है। अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक जो समानता का अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुसार आज प्रत्येक व्यक्ति को समान अधिकार और समान अवसर प्राप्त हैं। किसके अनुसार? भारतीय समाज के, भारतीय संविधान के अनुसार। नेक्स्ट, अस्पृश्यता यानी छुआछूत को अपराध की तरह देखा जाता है और कानूनी रूप से इसे समाप्त कर दिया गया है। हमने अभी बताया मौलिक अधिकारों के अनुच्छेद सत्रह में इसे शामिल किया गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भारत की भाषाएं, धर्म, नृत्य, संगीत, वास्तुकला, भोजन और रीति रिवाज देश के भीतर जगह-जगह भिन्न होते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा पूरा टॉपिक आज हमने समझा है। तो अब हम चलते हैं अपने क्विज टाइम की तरफ कि आखिर क्विज क्या है। तो पहला क्वेश्चन, भेदभाव निम्न में से कितने प्रकार का हो सकता है? तो पहला ऑप्शन व्यक्तिगत भेदभाव, संस्थागत भेदभाव, और तीसरा ऑप्शन है एक और दो दोनों, और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कैसा? एक और दो दोनों। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की, भेदभाव के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है भेदभाव पूर्वाग्रहों से भी संबंधित हो सकता है। दूसरा, यह आर्थिक एवं सांस्कृतिक आधारों से भी संबंधित है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो हमें देखना है केवल ए, केवल बी, ए और बी दोनों, न तो ए और न ही बी। तो कौन सा? ए और बी दोनों कथन सत्य हैं।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करते हैं। तो निम्नलिखित कथनों कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला, हिंदू समाज में वर्ण व्यवस्था तथा जात व्यवस्था में समानता है। सामान्यतः वर्ण व्यवस्था के लिए जात व्यवस्था शब्द का प्रयोग किया जाता है। ये एकदम करेक्ट बात है। इसका रीजन क्या है? भारत में जात व्यवस्था केवल हिंदू समाज की विशेषता है। तो इसमें जो हमें ऑप्शन चुनना है वह कैसा चुनना है, कौन सा सत्य है? तो ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट, ए सही है लेकिन आर गलत है, आर सही है लेकिन ए गलत है। तो दोबारा हम पढ़ पढ़ लेते हैं कि हिंदू समाज में वर्ण व्यवस्था तथा जाति व्यवस्था में समानता है। सामान्यतः वर्ण व्यवस्था के लिए जाति व्यवस्था शब्द का प्रयोग किया जाता है। भारत में जाति व्यवस्था केवल हिंदू समाज की विशेषता है। तो यहाँ पर हम ये अपने पहले वाले कथन को चूज करेंगे, यही सही है। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विविधता के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला, विविधता का अर्थ मनुष्यों के बीच वंशानुगत आधार पर भाषाई, सांस्कृतिक एवं धार्मिक भिन्नता से है। रीजन उसका है विविधता भौगोलिक स्थिति से भी बढ़ती है, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा भी है। तो पहला, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। आर ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। तीसरा, ए सही है लेकिन आर गलत है। चौथा, आर सही है लेकिन ए गलत है। तो यहाँ पर भी हम अपने पहले ऑप्शन को ही चूज करेंगे जो सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह आपके लिए है, आप इसका आंसर कमेंट करके दे सकते हैं। तो कौन सा क्वेश्चन है? जाति विविधता के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला, भारत के लोग चार वर्णों जैसे ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय एवं शूद्र में विभाजित थे। दूसरा उसका रीजन है, लोगों के कार्य के आधार पर लोगों का वर्ण आदि का चयन किया जाता था। तो उसका ऑप्शन ए है, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ए सही है लेकिन आर गलत है, आर सही है लेकिन ए गलत है। इसका आंसर आप कमेंट करके हमें दे सकते हैं। साथ ही साथ आप कमेंट करके ये बता सकते हैं कि आपको हमारी इस श्रृंखला का पहला चैप्टर कैसा लगा और आने वाली सभी जो वीडियोस होंगे इस श्रृंखला से संबंधित वो सभी आपको फ्री में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। अतः आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, साथ ही साथ इसे शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल से अधिक अधिक जुड़ें। आपका हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।